नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ tutorial on this eye look. आशा करती हूँ कि आपको ये I look अच्छा लगेगा। अगर आपको जानना है कि मैंने इस I look को कैसे क्रिएट किया है, then let's get started.
तो सबसे पहले हम अपनी आईब्रोज को डिफाइन करेंगे। मैं यूज़ कर रही हूँ एसेंस कॉस्मेटिक्स का two in one eye pencil in the shade espresso. मुझे ये आई पेंसिल बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। वैसे तो इसे स्मोकी आई लुक के लिए यूज़ करना चाहिए, पर मैं इसे अपनी आईब्रोज को डिफाइन करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ एक ऑरेंज कलर करेक्टर। ये है LA Girl Pro का ऑरेंज कलर करेक्टर। अच्छे से प्रोडक्ट में ब्लेंड कर रही हूँ अपनी रिंग फिंगर की मदद से। ये स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें किसी भी तरह का डार्कनेस जो है वो कैंसिल आउट करना है, ताकि जब हम कंसीलर को अप्लाई करें तो किसी भी तरह का ग्रे कास्ट ना दिखे। अब हम कंसीलर अप्लाई करेंगे। मैं यूज़ कर रही हूँ लॉरियल का infallible concealer in the shade biscuit. अब मैं एक राउंड शेप्ड ब्रश यूज़ कर रही हूँ कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड करने के लिए। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैं बिल्कुल भी प्रेशर नहीं लगा रही हूँ, बहुत ही हल्का हाथ रखा है मैंने और ब्रश को बहुत ही संभल कर यूज़ कर रही हूँ मैं। अगर आप अपनी आई एरिया पर एक ब्रश यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप अपनी रिंग फिंगर को यूज़ करके भी कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं। देखिए कंसीलर कितना अच्छा लग रहा है अपनी स्किन पर और किसी भी तरह का ग्रे कास्ट नहीं दिख रहा है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का Fit Me loose powder in the shade medium. इसे मैं अपने कंसीलर को सेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ ताकि किसी भी तरह से कंसीलर क्रीज ना कर जाए। अब मैं अपना फेवरेट निक्स कॉस्मेटिक्स का jumbo eye pencil in the shade milk use कर रही हूँ अपनी आईलिड पर, और ये एक वाइट बेस है। इसको यूज़ करने की वजह से जो कलरफुल आई शेडोज़ हैं वो काफ़ी पॉप होकर दिखते हैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ निक्स कॉस्मेटिक्स का ultimate eye shadow palette in the variant vivid brights. इसमें से मैंने स्काई ब्लू आई शेडो को लिया है और अपनी पूरी आईलिड पर मैं अमेज़ोन के ब्रश की मदद से इस आई शेडो को प्लेस कर रही हूँ। मैं धीरे धीरे करके कलर को बिल्ड कर रही हूँ और इंटेंसिफाई कर रही हूँ। हार्श एजेस को मैं इसी ब्रश की मदद से सॉफ्टन करती जा रही हूँ। अगर आपके पास ये वाइट बेस नहीं है तो आप किसी भी कंसीलर को यूज़ कर सकते हैं जो आपके स्किन टोन से दो तीन टोन लाइटर हो। Take your time, अच्छे से आप कलर को बिल्ड करें और तब तक कलर को बिल्ड करें जब तक आपको अंदर से सेटिस्फैक्शन ना मिल जाए कि अरे हाँ, अब मैं इसे इतने स्टेज पर लाकर छोड़ सकती हूँ क्योंकि एनफ पिगमेंट जो है वो मेरी आईलिड पर दिख रहा है। अब मैं मॉर्फे का फ्लैट आई शेडो ब्रश यूज़ कर रही हूँ जिस पर मैंने लिया है निक्स के ग्लिटर प्राइमर को। इस ग्लिटर प्राइमर को मैं अपनी three fourth of the lid पर प्लेस कर रही हूँ इस फ्लैट ब्रश की मदद से। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। इस स्टेप को फॉलो करने से किसी भी तरह का फॉलो जो है वो कम हो जाएगा।
अब मैं दूसरा आई शेडो पैलेट यूज़ करने वाली हूँ। ये है मेकअप रेवोल्यूशन का reloaded palette in the variant Euphoria. इसमें से मैंने मेटालिक सिल्वर आई शेडो को लिया है मॉर्फे के फ्लैट आई शेडो ब्रश पर और अब मैं सिल्वर आई शेडो को अपनी आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ। हम इस सिल्वर आई शेडो को ठीक वहाँ अप्लाई कर रहे हैं जहाँ पर हमने निक्स के ग्लिटर प्राइमर को अप्लाई किया था। बहुत ही अच्छा और पिगमेंटेड आई शेडो है ये सिल्वर आई शेडो। एकदम हल्का सा फॉल आउट हुआ था तो मैं लूज़ पाउडर की मदद से फॉल आउट को हटा रही हूँ। ये ब्रश अमेजोन से परचेज़ किया था मैंने। अब मैं अपनी दूसरी आईलिड पर निक्स के jumbo eye pencil in the shade milk को अप्लाई कर रही हूँ और अपनी रिंग फिंगर की मदद से मैं प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। अब हम यूज़ कर रहे हैं वेट एंड वाइल्ड के फ्लैट आई शेडो ब्रश को। इसमें से मैंने पर्पलिश पिंक आई शेडो को पिक किया है और अपनी आईलिड पर मैं इस आई शेडो को अच्छे से प्लेस कर रही हूँ। ये आई शेडो बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है, इसलिए मैं हमेशा एक्सेस को टैप ऑफ कर रही हूँ और धीरे धीरे करके मैं कलर को इंटेंसिफाई कर रही हूँ। मैं इस आई शेडो को अपनी क्रीज के ऊपर भी ले जा रही हूँ और अच्छे से एजेस को इस ब्रश की टिप से ब्लेंड कर रही हूँ। किसी भी कलरफुल आई लुक को क्रिएट करने से पहले आप अपने आई बेस पर ज़रूर से ध्यान दें और ध्यान रखें कि आपकी अंडर आइज़ जो हैं वो काफ़ी अच्छी दिख रही हों, कलर करेक्टेड हों और ब्रश का जो ब्रिसल मार्क है या स्ट्रीकीनेस है वो ना रहे आपकी, ना ही अंडर आइज़ पर ना ही आपकी आईलिड्स पर। आपका जो आई बेस है बिफोर अप्लाइंग आई शेडोज़ वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और अगर वो स्मूथ होगा तो आपका जो आई शेडो है, चाहे वो क्रीम आई शेडो हो, लिक्विड आई शेडो हो या फिर पाउडर आई शेडो हो, वो अच्छे से बैठेगा आपके आईलिड पर। हल्का सा फॉल आउट हुआ था तो हमने उसे हटा दिया है। अब हम रीअप्लाई कर रहे हैं पर्पलिश पिंक आई शेडो को और एजेस को और अच्छे से सॉफ्टन कर रहे हैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ शीन का ब्लैक आईलाइनर। ये मुझे बहुत अच्छा लगा, काफ़ी पिगमेंटेड है। इसका जो टिप है वो आसानी से पॉइंटेड विंग लाइनर ड्रॉ करने में मदद करता है और मैं बहुत ही ज़्यादा थिन लाइनर ड्रॉ नहीं कर रही हूँ। मैंने मीडियम साइज्ड थिकनेस वाइज मैं बात कर रही हूँ, तो मीडियम साइज्ड थिक या वाइड लाइनर ड्रॉ किया है। अगर आपको थिक आईलाइनर ड्रॉ करना पसंद नहीं है तो आप थिन लाइनर ड्रॉ करें। मैं बहुत ही आराम से अप्लाई कर रही हूँ आईलाइनर को और मैंने अपना समय लिया है प्रॉपरली आईलाइनर को अप्लाई करने के लिए, क्योंकि अगर आपने यहाँ पर जल्दबाजी की और कोई मिस्टेक कर दी तो आपका जो ओवरऑल आई लुक है वो रुइन भी हो सकता है। ऑफ कोर्स आपको अगर करेक्ट करना आता है तो you will handle the situation, otherwise पूरा आई लुक रुइन भी हो सकता है। अब मैं मेकअप रेवोल्यूशन के पैलेट में से सिल्वर आई शेडो को पिक कर रही हूँ मॉर्फे के पेंसिल ब्रश पर और मैं आई शेडो को अपनी inner half of the lower lash line पर अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ और ऐसा करने से अपनी आईज़ जो है वो काफ़ी ओपन दिखेंगी। अब मैं यूज़ कर रही हूँ एसेंस कॉस्मेटिक्स की आई पेंसिल।
और इसे मैं अपनी outer half of the lower lash line और वाटर लाइन पर अप्लाई कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा ब्लैक आई पेंसिल है। अब हम लैशेज़ को कर्ल करेंगे तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ वी का लैश कर्लर। अब हम मस्कारा अप्लाई करेंगे तो मैं आज अपना करंट फेवरेट मस्कारा जो कि है मैक कॉस्मेटिक्स का extreme dimension three D black lash mascara वो अप्लाई कर रही हूँ अपनी लैशेज़ पर। ये मस्कारा बहुत ही अच्छा और पिगमेंटेड मस्कारा है। अब मैं लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ कलर पॉप की। ये है कलर पॉप की Lux lipstick in the shade LA Lady. तो कुछ ऐसा दिखता है आज का हमारा आई लुक। आशा करती हूँ कि आपको ये लुक अच्छा लगा होगा। जस्ट इन केस आप इस आई लुक को रिक्रिएट करेंगे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर टैग करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको मेरा इंस्टाग्राम हैंडल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और मुझे ज़रूर से बताइए कि आपको ये आई लुक कैसा लगा, ये लिपस्टिक कैसी लगी। ओवरऑल जो लिपस्टिक है मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रही है हमारे आई लुक को।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं नई वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रखेंगे। मैं जल्दी मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.